नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, हिंदी बेल्ट के जो स्टूडेंट होते हैं, जैसे यूपी, बिहार, झारखंड, यहाँ के जो स्टूडेंट होते हैं वो ENGLISH वर्ड से बहुत डरते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें ENGLISH की जानकारी नहीं है तो वो कोई भी कोर्स को अच्छे तरीके से नहीं कर सकते। काफ़ी सारे प्रश्न आते हैं मेरे पास जिसमें यह पूछा जाता है कि सर मैं हिंदी मीडियम से पढ़ा हूँ, बिहार बोर्ड से पढ़ा हूँ, यूपी बोर्ड से पढ़ा हूँ, झारखंड बोर्ड से पढ़ा हूँ, तो क्या LAW मैं कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ? क्या LLB की डिग्री करना पॉसिबल है हिंदी मीडियम में या नहीं है? यदि मैं उनसे कहता हूं कि आप ENGLISH से ही करें तो उन्हें परेशानी होती है। वो कहते हैं कि सर कभी ENGLISH ढंग से नहीं पढ़ा है, इसीलिए अब इस स्टेज में ENGLISH में पढ़ना थोड़ा मुश्किल होगा। मैं उनको समझाता हूं कि ऐसी कोई बात नहीं है, आप टेंशन ना लें, थोड़ा मेहनत करें, आप सीख जाएंगे। कुछ दिन पहले की बात है, माननीय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में आर्गुमेंट चल रहे थे। एयर पोल्यूशन से रिलेटेड मामला पे आर्गुमेंट किए जा रहे थे। माननीय chief justice of India argument को सुन रहे थे और argument solicitor general of India Tushar Mehta ji कर रहे थे। आर्गुमेंट के दौरान कुछ ऐसी बातों का जिक्र हुआ जो आपको काफी मोटिवेट कर देगा। आर्गुमेंट करने के दौरान यह पता चला कि माननीय chief justice of India Telugu medium से पढ़े थे। क्लास एट्थ में जाकर पहली बार उन्होंने ENGLISH सब्जेक्ट को पढ़ा था और उसके बाद आगे भी कंटिन्यू तेलुगु मीडियम में ही किया। और फिर जब LAW में उनकी एंट्री हुई, जब LLB वो कर रहे थे, तब LLB ENGLISH से किया था। जब माननीय चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ये बात कह रहे थे तो solicitor general of India Tushar Mehta ने भी कहा कि हम दोनों इक्वल पेज पे हैं, your lordship, मैंने भी ENGLISH क्लास एट्थ में जाकर के ही पढ़ा था। क्यों? क्योंकि इनका भी मीडियम गुजराती मीडियम से था। दो बड़े बड़े ऑफिसर, एक तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो क्लास एट्थ में जाकर के ENGLISH को पढ़ते हैं, पाठ्यक्रम में उनका एड ऑन होता है, और दूसरा solicitor general of India Tushar Mehta ji, वो भी क्लास एट्थ में ही जाकर के ENGLISH को पढ़ते हैं। हालांकि ये बात अलग है कि दोनों जब LAW किया तो दोनों ENGLISH मीडियम से ही LAW किया। तो इस तरीके से यदि आपके मन में यह है कि मैं हिंदी का स्टूडेंट हूं, हिंदी मीडियम से पढ़ा हूं, अच्छे तरीके से LAW नहीं पढ़ सकता, नहीं समझ सकता, ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। आज से यह प्रण कर लें कि चाहे आप हिंदी से पढ़ें, उर्दू से पढ़ें, गुजराती से पढ़ें, तेलुगु से पढ़ें, किसी और माध्यम से पढ़ें, इससे फर्क नहीं पड़ता। यदि आपके मन में सीखने की लालसा है तो आप आराम से ENGLISH को सीख सकते हैं, इतना भी कुछ बहुत बड़ी बात नहीं है। अब हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन यह है कि क्या LLB LAW की पढ़ाई, कानून की पढ़ाई हिंदी में करनी चाहिए या ENGLISH में करनी चाहिए? अभी भी मेरा आंसर रहेगा ENGLISH में ही करना चाहिए। इसके पीछे बहुत सारे रीजन हैं। पहला रीजन तो यह है कि जो अच्छी अच्छी पुस्तकें हैं, बुक्स हैं, वो ENGLISH मीडियम में ही अवेलेबल है, तो हिंदी यदि आप लेंगे तो उस तरीके से नहीं उसको ग्रास्प कर पाएंगे। दूसरा रीजन यह है कि सर्वोच्च न्यायालय के, उच्च न्यायालय के जो जजमेंट्स हैं वो ज्यादातर ENGLISH में ही होते हैं, तो यदि आप हिंदी चूज करेंगे तो बहुत दिक्कत आने वाली है। अब दूसरा क्वेश्चन हो सकता है कि हिंदी मुझे नहीं आती है तो क्या हम LAW को नहीं पढ़ सकते? नहीं, ऐसी बात नहीं है। आप ENGLISH मीडियम से ही आगे बढ़ो और इसको सीखो। ये आपको जानना जरूरी है कि जो ENGLISH, हिंदी, उर्दू, फारसी, ये सारी चीजें हैं, ये एक्वायर किया जा सकता है। इसकी लर्निंग को आप एक्वायर कर सकते हैं, सीख सकते हैं। इसीलिए आप ENGLISH में ही फोकस करें।
अब अगला क्वेश्चन आपका हो सकता है कि चलो ठीक है, बहुत मुश्किल से इतना मोटिवेशन मिला है, अब ENGLISH में हम एडमिशन ले लिए ENGLISH मीडियम में LAW करने के लिए, अब ENGLISH को कैसे सुधारें? ये बहुत ही स्लो एंड ग्रेजुअल प्रोसेस होने वाला है। आप ये सोचेंगे कि आज एडमिशन लिया और अगले मंथ में बहुत अच्छे तरीके से ENGLISH हम सीख लेंगे, जान लेंगे, तो ये थोड़ा मुश्किल है। तो करना क्या है, इसके लिए कुछ टिप्स मैं यहां दे रहा हूं, उसको यदि आप ढंग से फॉलो करेंगे तो आप अच्छे तरीके से ENGLISH को कम समय में अच्छा सीख सकते हैं। पहला तो यह है, यदि आप LAW स्टूडेंट हैं तो आपको हर दिन ENGLISH न्यूज़पेपर ही पढ़ना चाहिए। हो सकता है कि पहले कुछ महीनों तक आपको समझ में नहीं आए, कोई बात नहीं, जितना समझ में आ रहा उतना ही पढ़िए, वर्ड मीनिंग का नोट बनाइए, उसको रिवाइज करते रहिए। शुरुआती छह महीने तक आपको प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन धीरे धीरे आपको आदत पड़ जाएगी। दूसरा, यदि आप LAW स्टूडेंट हैं, ENGLISH में पढ़ना शुरू किए हैं, तो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम जो यह है कि जो रिसेंट जजमेंट है माननीय सुप्रीम कोर्ट के, माननीय हाई कोर्ट के, उसके जजमेंट को डाउनलोड करके उनके साइट पे जाकर के आप उसको पूरा का पूरा पढ़ें। इससे दो फायदा होने वाला है। पहला फायदा तो ये कि आपको ENGLISH का ज्ञान बढ़ेगा, पढ़ने की आदत जब आप डालेंगे तो आराम से चीजों को सीख सकते हैं। दूसरा चीज ये, ENGLISH जानना एक बात है, लीगल ENGLISH जानना दूसरी बात है। बड़े बड़े ENGLISH के ज्ञाता भी यदि कोर्ट का जजमेंट उनके पास दे दिया जाए तो शायद उनको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि यहां पे जो वर्ड है वो ENGLISH कम लीगल वर्ड है। लीगल वर्ड का डिफरेंट कंसेप्ट होता है जो कि नॉर्मल लोगों को जानकारी नहीं होती है, नॉर्मल बोलचाल की भाषा में उसका उपयोग नहीं करते, ये टेक्निकल चीज होता है। तो जब आप जजमेंट पढ़ेंगे तो उससे दोनों फायदा आपको होगा। कुछ ENGLISH बुक्स को भी आप लगातार पढ़ते रहें। यदि आपको समय मिल जाए तो कुछ अच्छी मूवी, सिनेमा ENGLISH में होती है, वो उसको देखें। जब आप पढ़ेंगे, देखेंगे, तब जाकर के आप चीजों को सही तरीके से एनालाइज करेंगे। और लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट यह है कि जब आप पढ़ रहे हैं ENGLISH बुक, जब आप देख रहे हैं ENGLISH सिनेमा, तो जब तक आप बोलने का प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक फिर वो चीजें सही तरीके से काम नहीं करेगी। इसीलिए लास्ट में सबसे ज्यादा जरूरी है कि जो भी आपने एक्वायर किया है लर्निंग को, उसको आप अपने दोस्तों में बोलना शुरू करें। अपने आसपास के फ्रेंड सर्किल में ENGLISH में ही बोलने का प्रयास करें। हो सकता है वो टूटी फूटी ENGLISH हो, डजंट मैटर, उससे फर्क नहीं पड़ता। धीरे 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 करके आप चीजों को सही तरीके से सीख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हमने यह सीखा है कि बड़े बड़े ऑफिसर जो इतने बड़े रैंक पे हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया हैं, वो भी शुरुआती दिनों से ENGLISH नहीं सीखा था, बाद में उन चीजों को एक्वायर किया है। तो जब वो कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते? आप भी कर सकते हैं। इसीलिए आपके अंदर जो इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है उसको हटा करके बाहर फेंक दीजिए। मैं बहुत ही प्रैक्टिकल बात आपको बता रहा हूं। कोर्ट प्रैक्टिस में कोई जरूरी नहीं है कि आप बहुत बड़े फ्लुएंट ENGLISH बोलते हैं तो बहुत अच्छा केस का आर्गुमेंट करेंगे, जरूरी नहीं है। जरूरी यह है कि आप LAW पॉइंट्स को कितने अच्छे तरीके से समझ रहे हैं। इसको समझना एक बात है और इसको एक्सप्रेस करना दूसरी बात है। यदि आप पूरे LAW पॉइंट को अच्छे तरीके से समझ लिया है और सिंपल भाषा में यदि उसको एक्सप्रेस कर रहे हैं, आपका केस कोई नहीं ले सकता, आप जरूर जीतेंगे। और एक दूसरा एग्जाम्पल की बहुत बढ़िया फ्लुएंट ENGLISH बोल रहा है और उसको LAW पॉइंट का जो उस तरीके से डीप नॉलेज नहीं है तो केस नहीं जीत सकता। सिर्फ बोलने से काम नहीं चलने वाला है, इसीलिए आप डरे नहीं, बिल्कुल भी भयभीत होने की जरूरत नहीं है। और खास करके हिंदी बेल्ट के जो लोग हैं, परेशान नहीं हो। यदि आप अपने स्टेट बोर्ड से पढ़ाई किया है, परेशान होने वाली बात नहीं है। सिर्फ एक भाषा का ज्ञान आपके करियर को डिटरमाइन नहीं कर सकता, और वो भी तब जब ENGLISH को, उस भाषा को आप आराम से सीख सकते हैं। थोड़ी मेहनत करने की जरूरत है, आप जरूर मेहनत करें। आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपने जरूर कुछ नया सीखा होगा। इस चैनल पे आपके लिए हम लगातार LAW की बारीकियों को लाते रहते हैं, LAW से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं वो हम एक्सप्रेस करते रहते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो जरूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरीके से अपने दोस्तों में, अपने परिवार वालों में शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को फायदा हो पाए। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।